Hello everyone, welcome to 4apki Success। मेरा नाम है दीपक और आज की इस वीडियो में हम सब बायोलॉजी के मोस्ट रिपीट होने वाले 50 प्रश्न को देखेंगे जो SSC, NTPC, state PCS, PCS, railway इन जैसे परीक्षाओं में कई बार रिपीट हो चुके हैं। उन सभी प्रश्नों को हम कर रहे हैं, तो वीडियो को शुरू से अंत तक बिना स्किप किए देखें। और फ्रेंड्स, कुछ दिनों से वीडियोस मेरी ना अपलोड होने का कारण ये था कि मेरी जो हेल्थ इशू है कुछ थोड़ी सही नहीं थी, इसके कारण मैं वीडियोस अपलोड नहीं कर पा रहा था। आज के बाद आपको रेगुलरली डेली बेसिस पे मेरी वीडियो सारी मिलेंगी। तो चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। देखिए, अगार अगार किससे प्राप्त किया जाता है? तो अगार अगार आपको पता है ये फर्टिलाइज़र में यूज़ किया जाता है। ये हम प्राप्त करते हैं क्लोरेला से। Option A is right. Next question है, अमीबा का प्रचलन अंग है। तो अमीबा, अमीबा का जो प्रचलन अंग कौन सा होता है? तो इसका प्रचलन अंग कूटपाद होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक कपि नहीं है, एक बंदर नहीं है? तो देखिए, लंगूर जो है वो बंदर की कैटेगरी में नहीं आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वन्य जीवन के संदर्भ में उड़ी, उड्डयन वलगुल निम्नलिखित में से क्या है? तो वन्य जीवन के संबंध में, संदर्भ में ये जो उड्डयन बलगुल जो है ये है क्या? ये एक्चुअली एक तरह का चमगादड़ है। ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस कारण एक माता पिता की सभी संतानें एक समान नहीं होती है? तो किसी भी माता पिता की सभी संतानों में डिफरेंस पाया जाता है, उसका क्या रीज़न होता है? तो उसका रीज़न जनरली यही होता है कि आनुवांशिकी विभिन्नता होती है, दोनों में आनुवांशिकता जो है वो विभिन्न पाया जाता है और साथ ही साथ वातावरण की विभिन्नता होती है। इन दोनों के कारण जो है सभी बच्चे अलग होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेढक का लार्वा क्या कहलाता है? तो मेढक का जो लार्वा होता है उसे हम सब क्या कहते हैं? उसे हम सब क्या कहते हैं? टेडपोल कहते हैं। ऑप्शन ए क्या है? राइट है। जीन अवस्थित होते हैं, तो देखिए जीन कहाँ अवस्थित होते हैं? जीन गुणसूत्रों में अवस्थित होते हैं। ठीक है, जीन गुणसूत्रों में अवस्थित होते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए सारे प्रश्न बहुत ही बार रिपीट हो चुके हैं, इसलिए आप इन प्रश्नों को गलत नहीं करेंगे, आपको ये सारे प्रश्न आने चाहिए। सो आप इनको शुरू से अंत तक जरूर देख लीजिए। विकास की प्रक्रिया में मनुष्य का निकटतम प्राणी कौन है? तो विकास की प्रक्रिया में मनुष्य का निकटतम प्राणी कौन सा है? बंदर है। नेक्स्ट है, जीवन की उत्पत्ति हुई है। तो देखिए जीवन की उत्पत्ति जो है वो जल से हुई है। नेक्स्ट है, मानव शरीर में यूरिया का निर्माण कहाँ होता है? तो मानव शरीर में यूरिया का निर्माण, निर्माण जो है वो यकृत में होता है। ऑप्शन सी क्या है? राइट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस एक सर्प का भोज्य मुख्य रूप से सर्प है? तो कौन सा सांप है जिसका भोजन भी सांप ही है? तो राइट आंसर है नागराज। ठीक है, जो नागराज होता है वो सांप को ही खाते हैं। नेक्स्ट है, कोशिका में पाया जाने वाला आनुवंशिकी पदार्थ कौन सा होता है? तो कोशिका में पाया जाता है जो आनुवंशिकी पदार्थ उसे हम सब डीएनए कहते हैं। क्या कहते हैं? डीएनए। नेक्स्ट है, कौन सा प्राणी सांपों से लड़ता है? तो सांपों से लड़ने वाला प्राणी कौन सा है? नेवला जो है वो सांपों से लड़ता है। नेक्स्ट है, जीन है। तो जीन क्या है? जीन एक क्या है? एक डीएनए का भाग है। ऑप्शन बी क्या होगा? करेक्ट होगा। निम्नलिखित में से कौन कीट नहीं है? तो जो मकड़ी है वह एक कीट नहीं है, बाकी ये सभी कीट की कैटेगरी में डिफाइंड होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वसन की क्रिया संपन्न होती है। तो श्वसन की क्रिया जो है वो माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होती है। नेक्स्ट प्रश्न है, मनुष्य में द्विगुणित क्रोमोसोम्स की संख्या होती है। तो मनुष्य में द्विगुणित क्रोमोसोम्स की संख्या कुल कितनी होती है? तेईस, तेईस पेयर होता है, ये गुना होकर कितना बन जाता है? छियालीस हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, घरेलू मक्खी का लार्वा क्या कहलाता है? तो जो घरेलू मक्खी होता है उसके लार्वे को हम क्या कहते हैं? उसे हम लोग मैंगोट कहते हैं। ऑप्शन बी क्या है? राइट आंसर है। नेक्स्ट है, फेरोमोन्स पाए जाते हैं। तो ये फेरोमोन्स जो है वो कहाँ पाए जाते हैं? ये कीटों में पाए जाते हैं। कीटों में जो इनका कीटों में फेरोमोन्स पाए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, नाभि रज्जु है। तो नाभि रज्जु क्या है? यह एक पौड़ संयोजी उत्तक है। क्या होता है नाभि रज्जु? एक पौड़ संयोजी उत्तक होता है नाभि रज्जु। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन एक मीन है? ठीक है, मीन कौन सा है, यानी कि मछली कौन है? तो इसमें जो है फ्लाइंग फिश जो है वह एक रियल मीन है, बाकी जो है वह फॉल्स फेक मीन है। नेक्स्ट है, बिच्छू का विष कहाँ पर होता है? तो देखिए एक बिच्छू का विष जो है वह इनके डंक में होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन एक ग्रंथि नहीं है? तो ग्रंथि कौन नहीं है? जठर। जठर एक ग्रंथि नहीं है, बाकी थायराइड, अग्नाशय और यकृत ये तीनों क्या है? ये ग्रंथियां हैं। नेक्स्ट है, रक्त की अशुद्धियाँ किस अंग में जाकर छनती हैं? तो देखिए रक्त की अशुद्धियाँ जो है वह कहाँ पे छनती है? ये वृक्क में छनती है, ठीक है। रक्त में जो भी अशुद्धि पाई जाती है वृक्क में जाके ये रिफाइंड हो जाती है। रक्त समूह के खोजकर्ता है। तो देखिए रक्त समूह के कौन थे खोजकर्ता? ये लैंडस्टीनर के द्वारा इसे खोजा गया था। ब्लड ग्रुप की खोज किसने की थी? लैंडस्टीनर ने की थी। नेक्स्ट है, सबसे विषैला सांप कौन सा होता है? तो सबसे विषैला सांप करैत होता है, करैत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसमें रक्त नहीं होता है किंतु श्वसन करता है? रक्त नहीं है फिर भी श्वसन करता है, hydra. Very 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 important question है, ये कई बार रेलवे एसएससी के परीक्षा में पूछा जाएगा। हाइड्रा में रक्त नहीं होता है लेकिन फिर भी ये श्वसन की प्रक्रिया इसमें होती है। देखिए नरसंस प्राणी कौन सा है? तो नरसंस प्राणी कौन सा है? कछुआ जो है एक नरसंस प्राणी के कैटेगरी में आता है। नेक्स्ट है, डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किसने दिया है? तो डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किसके? वाटसन व क्रिक के द्वारा दिया गया। ऑप्शन सी क्या है? वाटसन व क्रिक के द्वारा डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्री सर्प को कहा जाता है। तो समुद्र में जो सांप पाए जाते हैं उसे हम लोग हाइड्रोफिश कहते हैं। पानी में पाए जाने वाले सांप को हाइड्रोफिश कहते हैं। नेक्स्ट है, अनॉक्सी श्वसन अंतिम उत्पाद होता है। तो अनॉक्सी श्वसन जो होता है, एनारोबिक जो रेस्पिरेशन होता है, उसका लास्ट प्रोडक्ट क्या होता है? उसका लैक्टिक एसिड जो होता है लास्ट प्रोडक्ट उसमें बनता है। नेक्स्ट है, मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है। तो मनुष्य के मस्तिष्क में सबसे बड़ा भाग होता है प्रमस्तिष्क। कौन सा? प्रमस्तिष्क। नेक्स्ट है, सेरेब्रम किससे संबंधित है? तो देखिए सेरेब्रम जो है वह संबंधित है मस्तिष्क से, मस्तिष्क से। नेक्स्ट है, नेक्रॉन किससे संबंधित है? तो नेक्रॉन जो है वह संबंधित है वृक्क से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव में गुणसूत्रों गुणसूत्रों की कुल संख्या होती है। देखिए मानव में गुणसूत्रों की कुल संख्या छियालीस होती है, तेईस पेयर होता है इंटू टू, तो ये कुल छियालीस होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसके अध पके मांस को खाने से फीता कृमि मनुष्य के हाथ में पहुंचता है? तो आधा पका मांस खाने से किस आ, किस चीज़ का मांस खाने से जो है और फीता कृमि नाम की जो चीज़ है वो मनुष्य के हाथ में पहुंचती है? तो राइट आंसर है सुअर। सुअर का अधपका मांस खाने से फीता कृमि जो है मनुष्य के हाथ में पहुंचती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में लुप्त हुआ जंतु है। तो इसमें से कौन सा जो जंतु है वो हाल ही में लुप्त हुआ है? तो देखिए डायनासोर जो है वो अब नहीं पाया जाता है धरती पर। नेक्स्ट है, विषैली छिपकली है। तो इसमें से विषैली छिपकली कौन है? तो हिलोडर्मा जो है वह एक विषैली छिपकली, इस कैटेगरी में विषैली छिपकली होती है। नेक्स्ट है, टिड्डी क्या होते हैं? तो टिड्डी के बारे में आपने सुना होगा, ये एक प्रकार के कीड़े होते हैं, ठीक है। टिड्डियों का अटैक अभी भारत में हाल में हुआ था। निषेचन की क्रिया कहाँ होती है? तो देखिए निषेचन की क्रिया जो है अंडवाहिनी में होती है, अंडवाहिनी में होती है। नेक्स्ट है, मानव शरीर में किन कोशिकाओं में कम पुनर्योजना शक्ति होती है? तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन ए, मस्तिष्क कोशिकाओं में जो है पुनर्शक्ति, पुनर्योजना शक्ति होती है। सबसे कम पुनर्शक्ति योजना आपको मानव मानव मस्तिष्क की कोशिकाओं में होती है। नेक्स्ट है, जेलीफिश के नाम से जाना जाता है। तो जेलीफिश के नाम से कौन जाना जाता है? तो ऑरेलिया जो है वह जेलीफिश के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन सी क्या है? राइट आंसर है। मेढ़ा के हृदय में कितने कक्ष होते हैं? तो मेढ़ा के हृदय में कुल तीन कक्ष होते हैं, तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कीटों में कितनी जोड़ी टांगे होती है? तो कीटों में जो है कितनी जोड़ी? कुल तीन जोड़ी टांगे होती है, यानी कि छः। नेक्स्ट फ्रेंड्स है, पक्षियों की हड्डियां होती है। तो पक्षियों की हड्डियां कैसी होती है? आ, मैंने बताया था यह वातिल होती है, बीच में ये खोखली होती है। नेक्स्ट है, मधुमक्खी और कीड़ कीड़ी किस वर्ग से संबंधित हैं? तो मधुमक्खी और कीड़ी जो है वह संबंधित किस वर्ग से है? तो देखिए मधुमक्खी और आ, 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 कीड़ी जो है वो संबंधित है कीट से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांडा भी उसी कुल का है जिस कुल का। तो देखिए पांडा किस कुल का है और उसी कुल का एक और जो जानवर है, दोनों सेम कुल से आते हैं। भालू और पांडा जो है एक ही कुल के होते हैं, ठीक है, एक ही कैटेगरी के दोनों होते हैं। नेक्स्ट है, निद्रा रोग पैदा करता है। तो निद्रा रोग कौन पैदा करता है? तो ट्रिपैनोसोमा जो है वह निद्रा रोग पैदा करता है, ठीक है, ट्रिपैनोसोमा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लड़का पैदा होगा जब, तो लड़का पैदा होने की गारंटी कब होती है? जब बच्चे में एक्स वाई गुणसूत्र हो, ठीक है, तब लड़का पैदा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तालाबों और कुओं में निम्नलिखित में से किस एक को छोड़ने से मच्छरों को नियंत्रित करने में मदद मिलती है? तो तालाब और कुआं में मच्छर को अगर नियंत्रित करना है तो आपको गैम्बूसिया नाम की चीज़ जो है वो छोड़नी होती है, ठीक है, इससे मच्छर और मच्छर जो है वो नियंत्रण में रहते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थे हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट सेलेक्टेड 50 क्वेश्चंस। ये सारे प्रश्नों को बहुत ही सेलेक्टेड लिया गया है। SSC, railway, state PCS, defence exam, police exam, इन सभी परीक्षाओं में जो बहुत बार रिपीट हुए हैं वे सभी प्रश्नों का ही कलेक्शन है ये। तो आप इन सब प्रश्नों को शुरू से अंत तक जरूर कर लें। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि मेरी हेल्थ इश्यूज ठीक नहीं थी इसलिए वीडियोस नहीं आ रही थी। अब डेली बेसिस पे दो वीडियोस कल से आपको मिलेंगी। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा एक बार ज़रूर कमेंट करके बताएं। और thanks For watching. अब देखते हैं अगले।